इसमें हम देखेंगे Non-Homogeneous Differential Equation और उसका जो सी एस यानी कंप्लीट सॉल्यूशन होता है उसके बारे में। अभी तक आपको हमने बताया था जो Higher Order Linear Differential Equation होता था वो किस प्रकार से हम सॉल्व करते थे। उसमें आपको हमने इक्वेशन बताया था, सी एफ निकालने के लिए बताया था, PI निकालने के लिए बताया था। आप लोग सी एफ कैसे निकालते थे और जो y equal to C F plus P I होता था, ये सब कैसे करते थे। तो अभी तक जो आपका चैप्टर नंबर 5.1 चल रहा था, जो आपका चैप्टर नंबर 5.1 चल रहा था, उसमें आपको PI नहीं निकालना रहता था, क्योंकि उसमें एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आया जो आपका PI, PI का मतलब कुछ लोग समझ नहीं रहे होंगे, तो PI का मतलब होता है पार्टिकुलर इंटीग्रेशन यानी विशेष समाकलन। तो ये जो था आपके 5.1 चैप्टर में नहीं निकाला जाता था, इसलिए जो आपका वह PI ज्ञात करना है वो आपके 5.2 चैप्टर से ज्ञात करना है। और यह जो है 5.4 तक यानी y equal to C F plus P I दोनों निकालना पड़ेगा 5.4 चैप्टर तक। उसके बाद आपका पूरा चैप्टर समाप्त हो जाएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम देखेंगे चैप्टर नंबर 5.2 में type first and type second के क्वेश्चन बनने वाले हैं, जिसे आप लोग जानेंगे Non-Homogeneous Differential Equation के माध्यम से। तो बने रहेगा हमारे साथ लास्ट तक। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि इस तरह की रेगुलर वीडियो आपके पास पहुंचा करें। चलिए आज की इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। देखिए यह है आपका Non-Homogeneous Differential Equation एंड उसका कंप्लीट सॉल्यूशन हम आपको आज बताने वाले हैं। अभी तक आपको हमने क्या बताया था? अभी तक आपको हमने बताया था D N Y upon D X के power N plus A one D के power N minus one into Y upon D X के power N minus one plus A two into D के power N minus two into Y upon D X के power N minus two plus dot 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 A N Y equal to zero. अभी तक हमने जीरो बताया था। क्या बताया था? जीरो बताया था। तो आपका होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के अंतर्गत आता था। जब हमने आपको बताया था यहाँ आपका कैपिटल एक्स होता था, जब कैपिटल एक्स की वैल्यू जीरो आ जाती थी तो वह आपका होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के अंतर्गत आता था। तो हमने बताया था जब आपका एक्स बराबर जीरो हो जाएगा तुरंत आपका PI यानी पार्टिकल इंटीग्रेशन भी आपका जीरो हो जाएगा। तो वो केवल आपके 5.1 चैप्टर में था, लेकिन 5.2 चैप्टर से थोड़ा चेंज है। तो यहाँ यक्स की जगह जी एक्स, जी एक्स का मतलब क्या होता है? जी एक्स का मतलब यहाँ पर यह होगा कि इसकी जगह कुछ वैल्यू दी रहेंगी, जो जी एक्स है इसकी जगह कुछ वैल्यू दी रहेंगी और उसके बाद उसको हम आगे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर कुछ टाइप्स रहेंगे। जी एक्स का कुछ मान होगा, जैसे साइन के फॉर्म में आएगा या ई एक्सपोनेंशियल के फॉर्म में आएगा। तो अलग अलग फॉर्म आएंगे तो अलग अलग उनका टाइप भी रहेगा पीआई निकालने का, उसको अलग अलग टाइप से हम सॉल्व भी करेंगे। तो सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में, एक एक एग्जाम्पल भी बताया जाएगा। चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो उसमें सभी क्वेश्चन का सोल्यूशन भी बताया जाएगा। तो अभी तक जितने भी स्टूडेंट फाइव चैप्टर का यानी फाइव पॉइंट वन का एक भी वीडियो नहीं देखा है, उसका टाइप नहीं पढ़ा है, एक भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया है, तो लोग तुरंत जाएं हमारे चैनल पर, प्लेलिस्ट चेक करें, diploma third semester math name से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर सब कुछ आपको क्रम से मिल जाएगा। चलिए इसको देखते हैं। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, हमने आपको बताया था डी बाई डी एक्स को हम लिखते हैं डी, बोला था ना, बोला था, या इसको क्या, हाँ डी तो लिखते थे, आपको हमने सब पहले बता दिया है, जो पहले हमने आपको पढ़ाया था, कॉन्सेप्ट क्लियर कराया था। तो इसको लिख सकते हैं D N plus A one D के पावर एन माइनस वन, इसको लिख सकते हैं ए टू डी के power n minus two, A N into y equal to g x. जो यहाँ जी एक्स है यह जीरो के बराबर आपका नहीं रहना चाहिए। अगर यह जीरो के बराबर हो गया तो क्या होगा, तो यह आपका होमोजीनियस Differential Equation हो जाएगा। हमने आपको ये सब पहले पढ़ाया है, फाइव पॉइंट वन चैप्टर में ही पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कराया था। तो इसमें कई टाइप्स के, यानी अब जो हमें क्वेश्चन मिलेंगे वो इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे। तो इसमें कई टाइप के क्वेश्चन होंगे, तो सब टाइप को हम देखेंगे बारी बारी से। और वहाँ पर हमने क्या बताया था आपको, हमने बताया था ये फंक्शन जो है d equal to into y equal to g x हो जाएगा, यहाँ g x not equal zero है, आपको सब बताया था। और कंप्लीट सॉल्यूशन इक्वल टू हमने आपको फार्मूला भी पढ़ाया था, C F plus P I होता है। सी एफ का मतलब क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होता है, कैसे ज्ञात करते हैं ये सब हमने आपको बताया है। अब आपने नहीं देखा तो वो आपकी गलती है, उसमें हम आपका कुछ नहीं कर सकते हैं। ओके, अब चलिए इसमें आगे याद करते हैं। तो जब इस, तो आपका इस स्थिति में जब जी एक्स आए तो जी एक्स के अभी कुछ वैल्यू आएंगी, तो इस कंडीशन में जो आपका पी आई आएगा वो g x upon f d आएगा। तो जी एक्स किस फॉर्म में रहेगा ये भी निर्भर करेगा, वो आपका एक्सपोनेंशियल में रहेगा, लॉग में रहेगा, चरघातांक या बीजगणितीय फंक्शन में रहेगा। तो जितने टाइप्स के आएंगे सबके लिए अलग अलग आपके रूल हैं, तो उसको देखते हैं। देखिए पी आई का मान यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है कि जी एक्स के मान पर निर्भर करेगा, जी एक्स के मान पर ही आपका पी आई जो है वह डिपेंड करेगा। अगर यक्स, यक्स का मान है मतलब चरघातांकी रूप, जैसे ई की पावर यक्स आ गया, या त्रिकोणमितीय फंक्शन आ गया जी एक्स का वैल्यू, जैसे sine x cos x tan x या जो भी आपके त्रिकोणमितीय फंक्शन होते हैं वो सब आ गए, या यक्स का मान जो है बीजीय फलन में आया, जैसे x square x square plus nine x plus कुछ भी आ जाए, तो सबके लिए अलग अलग रूल्स बनाए गए हैं, तो सबको हम देखते हैं आके। चलिए सबसे पहला यानी कुछ स्पेशल केस में, यानी टाइप फर्स्ट, जब आपको जी एक्स की वैल्यू ई के पावर ए एक्स के रूप में दिखे, जब आपको जी की वैल्यू ई के पावर ए एक्स के रूप में दिखे तो आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे उसको देखते हैं। जी की वैल्यू यानी क्वेश्चन तो आपका इसी प्रकार रहेगा, d two y upon d x square कुछ फॉर्म में रहेगा। तो यहाँ जो जी एक्स है, अगर इसकी जगह ई के पावर ए एक्स आ गया तो आपका क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा, इसको हम देखेंगे। तो सी एफ जो निकालने का तरीका है वो सेम टू सेम पहले की तरह रहेगा, जो कि आपने पढ़ लिया है बहुत पहले ही। उसके लिए भी कई रूल्स होते थे, ई के पावर ए एक्स कैसे निकालते हैं, साइन एक्स कैसे निकालते हैं, किस किस कंडीशन में आपका सी एफ कैसे कैसे आता है, तो वो सब आपको पढ़ना पड़ेगा। तो आपको 5.1 चैप्टर में हमने पूरा क्लियर कराया था। ओके, अब देखिए तो इस कंडीशन में जो आपका जी एक्स आएगा या जो भी आपका यहाँ g x equal to e के पावर एक्स है, इस कंडीशन में जो पी आई निकलेगा वो निकलेगा g x upon f d, यानी जी एक्स का वैल्यू आपका ई के power a x upon f d होगा, ई के power a x upon f d होगा। अब देखिए ये तो इस सभी कंडीशन के लिए ही होगा, P I equal to e के power a x upon f d. F D का मान आपको क्या है ये सब हमने आपको बताया था, जो आपकी d square plus two d three जो वैल्यू होती है वही सब इसमें लिखते हैं। लेकिन इस कंडीशन में ऐसा तो होगा, लेकिन इसको सॉल्व करने का तरीका है, तो तरीका कैसे ज्ञात करते हैं उसको देखिए। जो आपका यहाँ एफ डी आएगा, एफ डी का मान मान लीजिए आपका क्वेश्चन में दिया है d square plus two d और दिया है आपका प्लस वन, ये दिया है। जब ऐसा दिया है तो इस कंडीशन में जो ई के पावर ए एक्स है इस फॉर्म में अगर यह दिया है, जैसे ई के पावर एक्स अपॉन में एफ डी की वैल्यू मान लीजिए d square plus two d plus one है, तो इस कंडीशन में जो डी है उस उसके बराबर ए का वैल्यू रखेंगे, d is equal to a रखेंगे। क्या रखेंगे, एफ डी में डी बराबर ए रखेंगे। तो डी बराबर ए कैसे निकालते हैं वो सब हम देखेंगे अभी आगे के क्वेश्चंस में। ओके, देखिए और क्या इसमें डी बराबर मान लीजिए ए रखने पर, मान लीजिए जब डी बराबर आपने एक रख लिया और क्वेश्चन में जो आपका दिया है यहाँ पर डी स्क्वायर और मान लीजिए टू डी या कुछ भी जो आगे दिया है डी बराबर ए, डी बराबर ए, ए कैसे निकालेंगे, तो ई के पावर जो आपका यहाँ ए एक्स है तो ई के power a x is equal to मान लीजिए क्वेश्चन में आपका ई के पावर फोर एक्स दे दिया है तो ए बराबर फोर आ जाएगा, यानी ए बराबर फोर तो डी बराबर फोर, तो डी बराबर फोर अगर हम इसमें रख रहे हैं, अगर यह मान जीरो आ जा रहा है, अगर यह मान आपका जीरो आ जा रहा है तो आपको क्या करना है, देखिए जो आपका पहले पी आई था यानी एक बटे एफ डी इंटू ई के पावर एक्स, इसका हमें क्या कर लेना है, इसका हमें क्या करना है, जो एफ डी है उसका हमें करना है, क्या करना है, अवकलन कर लेना है। और क्या करना है, ई के पावर ए एक्स को उसी प्रकार रहने देना है और एक्स इसमें मल्टीपल कर लेना है। ये सब हमने आपको पढ़ाया है और आज यहाँ पर भी आप लोग देख लीजिए। ओके, यानी करना कुछ नहीं है, करने का मतलब यही है कि एक्स से मल्टीपल क्या हुआ, जो आपका ये एफ डी है इसका एक बार आपका इंटीग्रेशन, सॉरी सॉरी इंटीग्रेशन नहीं डिफ्रेंसिएशन, यानी इसका अवकलन कर दिया गया और इसका कुछ नहीं किया गया। कब, जब आपका एफ ए की वैल्यू जीरो आ जाए, यानी जो डी बराबर फोर रखे हैं तो आपका यहाँ एफ डी की वैल्यू जीरो आ जाए उस कंडीशन में। ओके, और डी बराबर ए कब रखते हैं? डी बराबर ए रखेंगे जब यह जीरो के बराबर नहीं होगा, उसमें भी रखेंगे, लेकिन अगर जीरो आ जाता है तो थोड़ा एक लाइन आपका और बढ़ जाएगा। तो अभी जब आप लोग हम चैप्टर सॉल्व कराएंगे तो वहाँ पर थोड़ा क्लियरली समझ में आएगा, क्योंकि इसमें ए दिया है, एफ दिया है, डी दिया है, तो थोड़ा समझ में नहीं आता है। जब न्यूमेरिकल वैल्यू आती हैं तो कुछ ज़्यादा समझ में आता है। ओके, चलिए देखते हैं इस, इस मॉडल का एक एग्जाम्पल, उसके बाद आगे बताएंगे। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर आपका दिया है क्वेश्चन एक d two y upon d x square minus three into d y by d x plus two y is equal to e के पावर टू एक्स। इसको हमें सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले आपको निकालना है सी एफ। क्या करना है? सबसे पहले आपको निकालना है सी एफ। तो सी एफ निकालने के लिए हमने क्या बताया है, तो रूल पढ़िए पीछे के सभी चैप्टर्स में, आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले इस क्वेश्चन को आप लोग ऑपरेटर फॉर्म में चेंज कीजिए, इन्वर्ट सॉरी ऑपरेटर फॉर्म में, तो यह हो जाएगा d square minus three d plus two into y equal to e के पावर टू एक्स हो जाएगा। तुरंत ही हमने बताया था सी एफ निकालने के लिए तुरंत आप लोग इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन निकाल लीजिए। ये सब हमने आपको पढ़ाया है और बार बार पढ़ाने की बात नहीं है, अगर आपने पढ़ा होता तो समझ में आता। तो इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन हो जाएगा m square minus three m plus two. इस इक्वेशन को सॉल्व करके एम का वैल्यू निकालिए। सॉल्व तो कर सकते हैं ना आप लोग, द्विघात समीकरण है, बहुत पहले से पढ़ रहे हैं। तो एम की वैल्यू एक और दो मिलेगी। तो हमने बताया था जो सी एफ निकलता है वह एम के मान पर डिपेंड करता है, एम का मान सेम है कि काल्पनिक है या वास्तविक है, आसमान है या मतलब कैसा है वो आपका सी एफ निर्भर करेगा। ओके, तो एम का मान वन और टू है जो कि वास्तविक और असमान है। तो इस कंडीशन में आपका सी एफ निकलता है y equal to C one e के power m one x plus c two e के पावर एम टू एक्स। तो सी वन ई के पावर एम वन यानी एक है तो एक्स हो जाएगा और सी टू ई के पावर टू एक्स हो जाएगा। ये सब यहाँ पर बताने वाली बातें नहीं है, आप लोग पिछला चैप्टर सॉल्व किए होंगे तो सब कुछ समझ में आया होगा। ओके, तो ये निकल गया सी एफ। अब हमें निकालना है पी आई। देखिए जो 5.1 चैप्टर था, जो आपका 5.1 था उसमें आपका पी आई निकालना नहीं था, तो सब लोगों को बहुत सिंपल लग रहा था, लेकिन अब हमें पी आई भी निकालना है क्योंकि सी एस इक्वल टू क्या होता है, complementary function plus particular integration. तो सी एफ निकला, पी आई निकालेंगे। जब एक्स की वैल्यू वहाँ जीरो होती थी, यानी यहाँ अगर ई के पावर टू एक्स जीरो हो जाता तो आपका पी आई नहीं निकाला जाता, लेकिन यहाँ एक्स बराबर ई के पावर टू एक्स दे दिया है तो आपको पी आई निकालना है। पी आई निकालने के लिए हमने आपको अभी ऊपर मेथड भी बताया है, तो मेथड देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। पी आई निकालेंगे तो हमने आपको बताया था g x upon f d होगा, तो जी एक्स की वैल्यू ई के power two x upon f d किया, तो ई के power two x upon f d की वैल्यू यहाँ पर आपकी क्या है, d square minus three d plus two, तो यहाँ पर ए कर दिया। अब हमें डी की डी बराबर ए रखना है, तो ए का मान कहाँ से मिलेगा, तो कंपेयर करेंगे किससे, ई के पावर एक्स से, तो ई के पावर टू एक्स अपॉन इससे कंपेयर करेंगे तो यहाँ से ए के बराबर दो मिलेगा, जो कि आपका डी बराबर ए होता है। ओके, तो डी की जगह यहाँ पर हम दो रखेंगे, डी बराबर दो रखेंगे। देखिए जब दो रखेंगे तो क्या होगा, d square minus three d plus two, यही तो है, दो रखेंगे तो यहाँ चार होगा, minus three into two plus two, यानी चार तो छः माइनस छः यानी ये तो जीरो हो गया। तो जब जीरो हो गया तो क्या करना है, छोड़ दीजिए, आगे का अपना प्रोसेस कीजिए। तो प्रोसेस आगे क्या था, अगला प्रोसेस क्या था, अगला प्रोसेस क्या था, अभी तक आपका इस प्रकार क्वेश्चन था, तो इसका अगला प्रोसेस आपका क्या हो जाएगा, एक्स से मल्टीपल इंटू एफ डी जो था उसका अवकलन, एफ डी जो था उसका अवकलन into g x, x into एक बट्टे जो एफ डी था उसका अवकलन इंटू जी एक्स। तो एक्स हो गया इंटू एक बटे एफ डी का अवकलन यानी एफ डैश डी हो गया। तो अभी आगे हम निकालेंगे उसको इंटू जी एक्स यानी ई की पावर टू एक्स लिख दिया हमने। ओके, सॉल्व करेंगे और आगे तो क्या होगा, x into f dash d. तो एफ डी आपका जो है वो था आपका d square minus three d plus two, तो डी स्क्वायर का टू डी हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा, टू का जीरो, तो इसकी जगह टू डी माइनस थ्री कर दिया और सब फंक्शन उसी प्रकार हमने नोट डाउन कर लिया। अब देखिए, अब डी की वैल्यू आपको फिर चाहिए तो हमने बताया डी बराबर ए रखना है, तो फिर कंपेयर करेंगे ए के power two x is equal to e के पावर एक्स, फिर आपको ए की वैल्यू टू के बराबर मिली। तो अब इस इक्वेशन में डी बराबर ए यानी ए बराबर टू, डी बराबर टू रखिए, तो फिर जब हम डी बराबर टू रखेंगे तो क्या मिलेगा, पी आई इक्वल टू मिलेगा एक्स इंटू ई के पावर टू एक्स अपान में टू इंटू डी की जगह टू माइनस थ्री, यानी आपको मिल गया पी आई जो मिला आपको वो मिला है एक्स ई के पावर टू एक्स, क्योंकि चार माइनस तीन एक हो जाएगा तो एक्स ई के पावर टू एक्स मिल जाएगा। अब आपको पता है, क्या पता है, वाई इक्वल टू फार्मूला होता है C F plus P I, C F plus P I होता है, होता है ना। तो सी एफ की वैल्यू आप लोग पुट कीजिए, सी वन ई के power x plus c two e के पावर एक्स था, प्लस पी आई करेंगे यानी एक्स ई के पावर टू एक्स आपका फाइनली हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, कुछ चैप्टर्स पर भी ध्यान दीजिएगा और तो हम आगे आपका जो है सॉल्व कराएंगे ही। तो ये था आपका कौन सा, ये था आपका टाइप फर्स्ट, टाइप फर्स्ट हो गया। चलिए टाइप सेकंड देखते हैं। देखिए हम सब कुछ बताएंगे, बस आप लोग थोड़ा सपोर्ट करते रहिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के पास, ताकि उनकी भी स्टडी अच्छी प्रकार से हो सके। चलिए टाइप सेकंड यानी इसमें क्या करना है, अगर आपका जो जी एक्स की वैल्यू आई थी, जो आपकी जी एक्स की वैल्यू आई थी वो साइन ए एक्स या कॉस ए एक्स के रूप का रहे, साइन ए एक्स अथवा कॉस ए एक्स का रूप रहे तो क्या करेंगे, कैसे आप लोग इसको सॉल्व करेंगे। Sine a x plus cos x का रहे, कुछ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, सीधे करना है P I is equal to हो जाएगा g x upon f d square.
जो यहाँ लिखा गया g x upon f d square. तो जी एक्स का मान साइन ए एक्स या कॉस एक्स जो भी रहे अपॉन में एफ माइनस ए स्क्वायर करना है। क्या करना है? एफ माइनस ए स्क्वायर, यानी जो डी बराबर आएगा वो माइनस ए स्क्वायर के बराबर आना चाहिए। और हाँ, ये जो माइनस चिन्ह है, जो आपका ये माइनस चिन्ह है, ये हमेशा आगे लगा रहेगा। ये नहीं कि माइनस टू आ गया इसका स्क्वायर कर देंगे तो प्लस फोर, ऐसा नहीं करना है। यही तो ध्यान देना है, इसी में सबका क्वेश्चन गलत होता है। माइनस में माइनस चिन्ह जो है वो आपका मान लीजिए टी बराबर आ गया माइनस टू का स्क्वायर, तो ये हो गया माइनस चिन्ह आपका हमेशा आगे अवेलेबल रहेगा, इसका हो जाएगा फोर। ओके, ध्यान रहे, ध्यान रहे, नहीं तो गलती होगी आपकी, हम जानते हैं सब लोग गलती करके आएंगे। देखिए इस कंडीशन में जो आपका एफ डी स्क्वायर, इसमें d square is equal to minus a square रखेंगे, d square is equal to minus a square रखेंगे, और ये जो माइनस चिन्ह है हमेशा आपका आगे पहले से ही लगे रहेगा। अभी जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो थोड़ा समझ में आएगा, ध्यान रहे माइनस चिन्ह आपका हमेशा पहले से लगा रहेगा। ओके, तो d equal to minus a square कब रखेंगे? जब एफ माइनस ए स्क्वायर रखने पर, यानी जो आपका डी स्क्वायर रख की वैल्यू जो माइनस ए स्क्वायर आई है इसको रखने पर आपका जीरो ना आए तो ऐसा करेंगे, ठीक। और देखिए जब आपका एफ डी स्क्वायर में d equal to minus a square रख दिया, मान लीजिए d square is equal to आपका आ गया माइनस कितना आ गया, नाइन आ गया, और आपका एफ डी स्क्वायर की वैल्यू जीरो हो गई, तो क्या होगा, तो क्या होगा उसको देखते हैं। कुछ नहीं होगा, कुछ भी तो नहीं होगा, जैसा आपका अभी तक होता था, यानी जो एफ डी वाला फंक्शन है उसका इंटीग्रेशन करना है, एक्स से मल्टीपल करना है और जी एक्स की वैल्यू लिखना है। तो जब जीरो आ जाएगा तो उस कंडीशन में एक बटे जो आपका एफ डी स्क्वायर था इंटू साइन ए एक्स जो है इसकी बराबर आ जाएगा एक्स इंटू एक बटे जो एफ डी स्क्वायर था उसका अवकलन इंटू जी एक्स, तो जी एक्स की वैल्यू साइन ए एक्स है। ओके, ये हो गया, ठीक। और हाँ, ये कब होगा, ये कब होगा, जब आपका फिर यहाँ पर साइन ए एक्स से कंपेयर करेंगे, साइन ए एक्स से कंपेयर करेंगे, मान लीजिए साइन फोर एक्स है, जब इसका फिर हम कंपेयर करेंगे यहाँ से साइन, मान लीजिए sine a x is equal to आ गया साइन फोर एक्स, तो ए बराबर आपका फोर आ गया। तो जब इसका कंपेयर करेंगे तो इस कंडीशन में कब होगा, जब इसमें भी आपका ये जीरो के बराबर नहीं आना चाहिए, फिर जीरो आएगा तो फिर अगला मेथड उसमें यूज होने लगेगा, जो कि जब क्वेश्चन आएगा तो बताएंगे। इसी प्रकार कॉस के लिए भी है, अगर इसमें भी जीरो आ जाता है तो फिर यही यूज करेंगे, यानी एक बटे जो एफ डी स्क्वायर था उसका अवकलन कर लेंगे। ओके, चलिए तो इस पर भी हम क्वेश्चन अभी देखेंगे एग्जाम्पल के तौर पर। तो एक कंडीशन आपका इसमें और बनेगा, अगर मान लीजिए जो आपका जी एक्स है, यहाँ जो जी एक्स है इसके बराबर हाइपरबोलिक फंक्शन आ जाए, कैसे फंक्शन आ जाए, हाइपरबोलिक फंक्शन आ जाए, जैसे कि G x is equal to अगर साइन हाइपरबोलिक ए एक्स आ जाए या कॉस हाइपरबोलिक ए एक्स आ जाए तो घबराना नहीं है आपको। अगर आपका हाइपरबोलिक आया तो अभी तक आपने सिंपल के लिए माइनस ए स्क्वायर रखा था, तो जब हाइपरबोलिक आ जाएगा तो माइनस को हटा दीजिए, बस ए स्क्वायर रखना है, बस ए स्क्वायर रख देना है और सब प्रोसेस वही रहेगा। लेकिन हाइपरबोलिक है तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो उसका कुछ मान जो है एक्सपेरिमेंट करके निकाला गया है, जो कि आपको हम आगे बताते हैं। तो जो साइपन साइन हाइपरबोलिक ए एक्स रहेगा उसकी जगह आपको रख लेना है अपने क्वेश्चन में सॉल्व करते समय ई के power a x minus e के power minus a x upon two रखना है, और जहाँ कास हाइपरबोलिक ए एक्स आ जाए वहाँ पर रखना है ई के power a x plus e के power minus a x upon two रख लेना है। ओके, तो ये सब आपका कॉन्सेप्ट था। चलिए इस टाइप का भी एक एग्जांपल देख लेते हैं, उसके बाद आपका चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे। जैसे कि देखिए आपका क्वेश्चन दिया एग्जांपल के तौर पर इसको हम ले रहे हैं। दिया क्वेश्चन आपका d two y upon d x square plus three into d y by d x plus two y is equal to sine two x. इसको सॉल्व करना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। कैसे करेंगे? ऑपरेटर फॉर्म आपको चेंज करने आता ही होगा। ऑपरेटर फॉर्म यानी जिसे आप लोग संकारक बोलते हैं, ये सब आपको हमने पढ़ाया है। ओके, तो यहाँ हो जाएगा d square plus three d plus two into y equal to sine two x, equation first माना। इसका निकालेंगे हम ऑक्सिलरी इक्वेशन, जिसे आप लोग बोलते हैं सहायक समीकरण। तो सहायक समीकरण हो जाएगा m square plus three m plus two. Okay, अब हो जाएगा ना, तो इसका आप लोग क्या बोलते हैं उसको गुणनखंड करना, उसको आप लोग कर लीजिएगा द्विघात समीकरण से हो जाएगा। तो एम की वैल्यू आपको माइनस वन और माइनस टू मिलेगा। ओके, तो इसका सी एफ जो आएगा वो सी वन ई के पावर माइनस एक्स हो जाएगा प्लस सी टू ई के पावर माइनस टू एक्स हो जाएगा। समझ में अगर आप लोगों को आ रहा होगा तो एक कमेंट आप लोग ज़रूर करिएगा कि हाँ हमें क्वेश्चन समझ में आता है। नहीं आता होगा तब भी कीजिएगा कि क्वेश्चन समझ में नहीं आते हैं, क्योंकि ये सब हम डायरेक्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये सब आपको हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, बहुत गहराई से पढ़ाए हैं। अब आप लोग नहीं पढ़े हैं तो उसमें हमारी कोई गलती नहीं है, हमने अपना काम किया है। अब आप लोग नहीं कर रहे हैं तो हमारी उसमें कोई गलती नहीं है, समझ में आपको आए या ना आए। ओके, सी एफ निकल गया। अब हमें पी आई निकालना है, तो पी आई के लिए हमने बताया था g x upon f d square होता है इस कंडीशन में होता है ना। तो क्या करना है, एक बट्टे डी स्क्वायर यहाँ पर ए वाला वैल्यू रखना है, d square plus three d plus two और यहाँ साइन टू एक्स यानी जी एक्स की वैल्यू रख दिया। अब यहाँ पे डी की वैल्यू हमने आपको बताया था इस कंडीशन में d square is equal to minus a square रखना है आपको, d square is equal to minus a square रखना है।
तो वो कैसे निकालेंगे? तो साइन टू एक्स है तो इसका कंपेयर करेंगे एक्स से तो ए की वैल्यू टू मिलेगी। तो बताया था आपको हमने डी स्क्वायर रखना है माइनस ए स्क्वायर, तो ए की वैल्यू टू आई है तो माइनस टू स्क्वायर यानी बराबर माइनस फोर। बोला ना माइनस को छोड़ना नहीं है, इसको पहले से ही लगा कर रखना है। ओके, तो डी स्क्वायर की जगह माइनस फोर रखना है, रख दिया। अब डी की जगह कुछ नहीं रखना है, ध्यान रहे डी की जगह आपको कुछ नहीं रखना है। यहाँ पर कंपेयर केवल डी स्क्वायर का किया गया है तो डी स्क्वायर की वैल्यू ही केवल आपको पुट करना है, डी की जगह कुछ भी नहीं रखना है। ओके, आगे सॉल्व करेंगे तो जब डी की जगह डी स्क्वायर की जगह रख लेंगे तो आपका आएगा sine two x upon three d minus two. ऐसा लगभग हर क्वेश्चन में आएगा। ओके, अब अब क्या करें, हर का आप लोग परिमेयीकरण करना जानते हैं तो हर का आप लोग परिमेयीकरण कर दीजिए तो वो हो जाएगा sine two x into three d plus two. परिमेयीकरण करने आता है या नहीं आता होगा, सबको आता होगा क्योंकि लगभग सभी क्वेश्चन में ये यूज होता है। यहाँ पर करते क्या है, जो माइनस चिन्ह है उसका प्लस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं और कुछ नहीं। ओके, तो माइनस है तो प्लस से मल्टीप्लाई किए ऊपर नीचे तो थ्री डी प्लस टू हो गया और यहाँ पर देखिए दोनों माइनस नहीं एक प्लस है तो यहाँ थ्री डी प्लस टू हो गया है, गलती से माइनस लिखा गया है। ओके, सॉल्व करेंगे थ्री डी प्लस टू ऊपर साइन टू एक्स अपान में ए प्लस बी का, sorry a plus b a minus b बन रहा है तो a square minus b square हो जाएगा, यानी थ्री डी थ्री डी में नाइन डी स्क्वायर हो जाएगा, टू टू का four, nine d square minus four हो जाएगा। अब क्या करना है, फिर डी की वैल्यू निकालना है इसमें, तो साइन जब टू एक्स ही है तो डी की वैल्यू जो डी स्क्वायर है उसका फिर माइनस फोर आएगा, माइनस फोर आएगा तो फिर उसको पुट करेंगे डी की जगह, डी स्क्वायर की जगह, तो three d plus two upon में नाइन इंटू डी स्क्वायर की जगह minus four minus four sine two x हो जाएगा। फिर यहाँ पर नौ चौक छत्तीस माइनस छत्तीस माइनस चार माइनस चालीस यानी एक बटे माइनस चालीस हो जाएगा। साइन टू एक्स का इसमें मल्टीपल करेंगे तो three d sine two x plus two sine two x हो जाएगा, माइनस एक बटे चालीस हो जाएगा। डी की वैल्यू यहाँ डी है ना, तो डी का मतलब हमने आपको क्या बताया था, डी का मतलब हमने आपको कहीं पर अगर आ जाता था बताया था उसका मतलब अवकलन है, अगर डी इनवर्स आता है तो उसका मतलब समाकलन है। ये सब हमने आपको कॉन्सेप्ट जब पहले स्टार्ट किया था चैप्टर फाइव का पार्ट वन, उसमें सब हमने डिस्कस किया है। बहुत लंबा चौड़ा वीडियो भी है, देखिएगा। तो डी की वैल्यू यानी डी की वैल्यू आई कि नहीं, इसका हमें करना है अवकलन। तो साइन टू एक्स का टू कॉस टू एक्स हो जाएगा और इसका तो कुछ करना नहीं क्योंकि यहाँ डी है नहीं, तो टू साइन टू एक्स रहने दिया। और आगे सॉल्व करेंगे, दो यहाँ कॉमन है, दो यहाँ कॉमन है, दो को बाहर कर दिया, माइनस दो बटे फोर्टी हो गया। कोष्टक में थ्री कॉस टू एक्स बचा और यहाँ साइन टू एक्स बचा।
अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है, इसको काटेंगे तो माइनस एक बटे बीस हो जाएगा बस। तो y बराबर C F plus P I होगा। सी एफ की वैल्यू आई थी सी वन ई की power minus x plus C two e की पावर माइनस टू एक्स, और ये माइनस में है तो माइनस चिन्ह लगा लीजिए, तो माइनस एक बटे बीस और सब वैल्यू पुट। तो गाइस इस प्रकार से आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व किए जाएंगे। आने वाली वीडियो में आपका 5.2 हम सॉल्व कराना स्टार्ट करेंगे। बस आप लोग थोड़ा सपोर्ट करते रहिए। जो सिलेबस है आपका टाइम से समाप्त कर दिया जाएगा। Okay okay thank you.